नमस्कार, मैं हूं सुषमा त्यागी और आप देख रहे हैं नज़र टुडे। जैसे कि हम जानते हैं कि MCD के चुनाव नज़दीक हैं, ऐसे ही आज एक कद्दावर नेता, बीजेपी के कद्दावर नेता NARENDRA CHAWLA जी से, जो कि अपने वार्ड में निगम पार्षद हैं, एक्स MAYOR हैं और इस समय अ, नेता सदन हैं, उनसे आज हम बात करेंगे, उनके बारे में जानेंगे कि वो कैसे इस राजनीति में उन्होंने कदम रखा और आ-, आगे उनके क्या फ्यूचर प्लान हैं।
नमस्कार आप सभी के दर्शकों को सर्वप्रथम होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। मेरा राजनीति में जीवन में जो पदार्पण हुआ है वो कॉलेज समय से हुआ है। मैं सामाजिक जीवन में बहुत से कार्य लोगों के लिए किया करता था। उसके साथ साथ ही जब कॉलेज में मैंने प्रवेश पाया, मैं वहाँ विद्यार्थी परिषद की यूनिट में मैं मंत्री बना और उसके साथ साथ भारतीय जनता पार्टी, राष्ट्रवादी पार्टी के साथ मैं जुड़ गया।
अ, चावला सर, जैसे कि, अ, एक आप अपने आप में एक प्रसिद्ध नाम अब हो चुका है, पहले बहुत छोटी सी इस, अ, लेवल से आपने राजनीति शुरू की कॉलेज से, और अब एक आपको किसी पहचान की ज़रूरत नहीं है। बीजेपी, बीजेपी पार्टी में आपको एक कद्दावर नेताओं के रूप में जाना जाता है, आपके क्षेत्र में भी आपका एक नाम है, तो मतलब आपको इस बीच में कितने उतार चढ़ाव देखने पड़े?
देखिए, निरंतर काम करते रहना, निरंतर सेवा करते रहना, लोगों के बीच में बने रहना, यही एक, एक सामाजिक व्यक्ति का एक कर्तव्य होता है। और मैंने उसको ज़मीन से जुड़ करके उस कर्तव्य को हमेशा पिछले कई सालों से, लगभग 40 सालों से ऊपर हो गए, वो मैं निभाता रहा हूँ। मेरे जीवन में कोई भी उतार या चढ़ाव रहा हो, लेकिन मैंने उस भूमिका को हमेशा निभाया है और उस कर्तव्य निष्ठता, निष्ठा से करने की, काम को करने की कोशिश की है। और यही एक कारण है कि जो मैं आज लोगों में जब जाता हूँ तो मेरे से लोग मिलते हैं, मेरे को विश्वास करते हैं, मेरे पे प्यार करते हैं, मुझे आशीर्वाद देते हैं और ये निरंतर मैं अपने जीवन में बनाए रखूँगा।
आगे आपके फ्यूचर प्लान्स क्या रहेंगे?
निरंतर काम करते रहना ही मेरा फ्यूचर प्लान है। बाकी हम पार्टी में जहाँ काम करते हैं वह हमारा शीर्ष नेतृत्व रहता है, वो उसका आंकलन और उसको हमेशा देखता रहता है, हमेशा उसकी रिपोर्ट लेते हैं, उसको हम हमेशा रिपोर्ट करते भी हैं और वो अपने आप हमारा प्रमोशन, हमारा सब निर्णय पार्टी के शीर्ष नेतृत्व के ऊपर होता है और हमें उस पर पूरा विश्वास है।
जैसा कि अभी चार पांच राज्यों में चुनाव हुआ, चार राज्यों में बीजेपी ने एक बहुत, अ, बहुमत से अपनी सरकार बनाने के लिए मतलब विजय प्राप्त की, लेकिन पंजाब में ऐसा क्या हुआ जो आप लोग पंजाब में पिछड़ गए?
प-, चार पाँच राज्यों में चुनाव हुआ है, पाँच में से चार राज्यों में भारतीय जनता पार्टी ने प्रचंड बहुमत प्राप्त किया है। वहाँ के लोगों ने, वहाँ के जनमानस ने भारतीय जनता पार्टी ने भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की कार्यप्रणाली पर, भारतीय जनता पार्टी की नीतियों पर, नड्डा जी की नीतियों पर, हमारी पार्टी पर विश्वास किया है और उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को बहुमत जिताया है, दिलाया है। हम वहाँ पे हमारे काम को वोट मिला है, काम के उस पर वोट मिलने पे, यानी कि दोबारा भारतीय जनता पार्टी की सरकार यूपी में, उत्तराखंड में, गोवा में और मणिपुर में भी आई है। और इसलिए, लेकिन पंजाब का बहुत अनफॉर्चुनेट है, लेकिन वहाँ भारतीय जनता पार्टी हारी नहीं है, वहाँ पे कांग्रेस हारी है। भारतीय जनता पार्टी का बहुत बड़ा काम पंजाब में नहीं था, क्योंकि हम पहले अकाली दल के साथ मिल करके चुनाव लड़ते थे, लेकिन एक हमारे जो बुनियादी मसलों पर लेकर के हमारा शिरोमणि अकाली दल से अलायंस टूटा है, लेकिन वहाँ भारतीय जनता पार्टी का दोबारा से वर्किंग करने का और संगठन खड़ा करने का मोदी जी ने जैसा अपने पिछले दिनों भाषण में भी बोला है, अपनी बात में बोला है, दोबारा से नए सिरे से पंजाब में, क्योंकि एक वो बॉर्डर स्टेट है, वहाँ पे नए सिरे से भारतीय जनता पार्टी को अच्छे से और अपने संगठन को मजबूत करके खड़ा करना होगा और आने वाले समय में आप देखेंगे कि वहाँ भारतीय जनता पार्टी मजबूत तरीके से खड़ी होगी।
जैसा कि दिल्ली में MCD चुनाव आने वाले थे, उसकी तारीख बदल दी गई है। उसमें दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल जी का कहना है कि चुनाव आयोग को डरा दिया गया है, जिस वजह से उन्होंने तारीख बदल दी। और नहीं, अगर तय तारीख पे चुनाव होते तो MCD में भी आपकी सरकार होती। तो इस पे आपका कुछ?
वो मुंगेरी लाल के हसीन सपने हैं। कोई संवैधानिक बॉडी है जो चुनाव आयोग है दिल्ली का, उसको कोई डराया धमकाया नहीं जा सकता है। और चुनावी समय को 10-15 दिन अगर कहीं किया गया है और वो वो विद इन दी लिमिट्स किया गया है जब तक कि उनकी परिधि है, और किसी चीज़ को रिफॉर्म्स को जब किया जाता है तो उसमें कुछ ना कुछ समय में कोई बढ़ावा भी किया जा सकता है और ये केंद्र सरकार के अख्तियार में है। और इन रिफॉर्म्स को भी लाने के के लिए जिम्मेवार कौन है, उसकी उसमें कष्ट क्या आया है जी उसको इसलिए केंद्र सरकार को एक्शन लेना पड़ा है, क्योंकि दिल्ली जो है वो भारत की राजधानी है। राजधानी को राजधानी का स्वरूप बनाए रखने के लिए केजरीवाल साहब अड़चन पैदा कर रहे थे, क्योंकि बेसिक जो काम है सफाई रखना, लाइट का प्रबंध करना, पार्कों के रख रखाव को करना, ये सब काम जो बेसिक काम है, प्राथमिक स्कूलों को चलाना, ये सब काम निगम करता है। लेकिन उनके फंडों को रोक करके, उनके साथ सौतेला व्यवहार करके, अपने दिमाग में चुनावी एजेंडा रख के, इस तरह की जो राजनीति दिल्ली सरकार के निगमों के साथ कर रही थी, उसके लिए केंद्र सरकार को इंटरवीन करना पड़ा है और वो इस रिफॉर्म्स को पार्लियामेंट के अंदर बिल को ला रहे हैं।
और इस ला, लाने के बाद इसको यूनिफाइड किया जाएगा, क्योंकि इसका ट्राइफिकेशन भी शीला दीक्षित ने अपने समय में कर दिया था। वो भी एक षड्यंत्र रचा था कि वो कुछ जगहों पर के, के कांग्रेस की सरकार आ जाए, लेकिन उसमें उनको सफलता मिली नहीं। लेकिन अभी ऐसा महसूस होने लगा, क्योंकि यहाँ बहुत सारे गणतंत्र के हेड ऑफ द स्टेट्स आते हैं, सब लोग आते हैं, तो इसको ठीक रखना भी केंद्र सरकार की जिम्मेवारी है। इसीलिए इसको यूनिफाइड किया जा रहा है ताकि जो हमारा शेयर है, ग्लोबल शेयर है, जो और चीज़ें हैं, उसको सुचारू रूप से चलाया जा सके। इसके लिए इसको यूनिफाइड किया जा रहा है, इसकी कुछ पावर्स को बढ़ाया घटाया जाएगा। इसीलिए केंद्र सरकार ने इसमें इंटरवीन किया और जल्द ही इसके चुनावों की घोषणा हो जाएगी।
आप MCD चुनाव को कैसे देखते हैं? मतलब क्या आपका वो रहेगा इसके लिए नज़रिया क्या है?
आप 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 देखिएगा, देखिए, भारतीय जनता पार्टी पुनः निगमों में अब लोग जनमानस यहाँ के चुनेंगे।
आपका क्या लक्ष्य रहेगा MCD चुनाव पर?
दिल्ली की जनता मुझे लगता है कि केजरीवाल को पिछले सात साल से भोग रही है और उन्होंने देख लिया है कि किस प्रकार से उनको उनको धोखा दिया गया है, उनको गुमराह किया गया है। उनको कहा गया था पानी के बिल नहीं आएंगे, हज़ारों रुपए के पानी के बिल लोग देते हैं, आते हैं। दिल्ली जल बोर्ड जो है पूरा खोखला हो चुका है और उनका आ, उनकी सब व्यवस्थाएं चरमरा गई हैं। सीवर की व्यवस्था चरमराई हुई है, पानी की समस्या, गंदा पानी बदबू वाला पीना पड़ता है, जमुना मैली है, गंदी है, उसको प्रदूषित है, उसको साफ करने का काम दिल्ली सरकार ने किया नहीं। दिल्ली की सड़कों को चौड़ा करने का काम दिल्ली सरकार को किया था, वो उन्होंने किया नहीं। जहाँ जहाँ पे नेशनल हाईवेज़ हैं वहाँ पे गडकरी जी ने, नितिन गडकरी जी ने काम किया है, लेकिन बाकी जगह पे आप देखें एक भी पुल का निर्माण दिल्ली सरकार ने नहीं किया। बसों का लाना था, पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम को बढ़ाना था, उसको बढ़ाया नहीं। एक भी स्कूल नया निर्माण नहीं किया है। कॉलेज खोलने थे, कोई कॉलेज नहीं खोला है। नए अस्पताल खोलने थे, उसको कोई खोला नहीं है। कोरोना काल में दिल्ली सरकार पूर्णतः फेल हो गई, किसी प्रकार से ऑक्सीजन लोगों के पास नहीं पहुंच पाया, किसी प्रकार पे कोई अस्पतालों का जो काम होना चाहिए था वो उन्होंने पूर्णतः किया नहीं। प्रदूषण को कम करने की जो दिल्ली सरकार की जिम्मेवारी थी उसको उन्होंने पूरी तरह से उसमें विफल हुए हैं। एक प्योरीफायर लगाया है, वो भी काम नहीं कर रहा है। सिर्फ विज्ञापन, सिर्फ विज्ञापन और सिर्फ विज्ञापन का काम वो करते हैं। 10-20 लाख रुपए का काम करते हैं और कई करोड़ों रुपए का उसको विज्ञापन कर देते हैं। और असल में दिल्ली की जनता अब ये जान गई है कि केजरीवाल सरकार और फिर दिल्ली में जिस प्रकार से शराब के ठेके ठेके खोले गए हैं, एक तरफ पंजाब में ये नारा दिया है कि मैं इसको नशा मुक्त कर दूंगा, लेकिन दिल्ली में युवकों को और महिलाओं को नशे में डुबोनों के डुबोने का काम, वो डुबोने का काम कर रहे हैं कि दिल्ली जो है, दिल्ली की जनता नशे में डूब जाए और दिल्ली में शराब के ठेके माफिया के माध्यम से अपनी जेब और अपनी पार्टी की जेब भर के जिस प्रकार से खोले हैं, उससे दिल्ली की जनता जो है वो त्रसित है और दिल्ली की जनता इनको MCD के चुनावों में इनका ठीक से मज़ा चखाएगी, ऐसा मुझे लगता है।
जी, जैसा कि अभी होली मिलन समारोह हुआ है आपका, या मतलब आप होली के त्यौहार को अब प्रचंड विजय के तरीके से किस रूप में मनाने की कोशिश करेंगे?
दिल्ली के ही नहीं, पूरे तमाम भारतवर्ष के और जहाँ जहाँ पे चुनाव हुए हैं, ऐसा यूपी के लोगों ने भी कहा था कि 10 तारीख से ही इस बार यूपी का यूपी का जैसे ही नतीजा आएगा, बाकी जगह का नतीजा आएगा, तो इस बार होली का त्यौहार पहले से ही मनना प्रारंभ हो जाएगा। जिस तरह से ये वृंदावन की धरती पर होता है, पूरा पर्व पर्व मनाया जाता है, इसीलिए इस बार पूरा पर्व भी इसी 10 तारीख से प्रारंभ हो गया है और जीत का भी जश्न भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर क्षेत्र की जनता मना रही है। खूब रंगों का, फूलों का त्यौहार, ये त्यौहार जो फागुन के माह में आता है उसको हमने पहले से ही मनाना प्रारंभ कर दिया है। लोग होली मिलन कर रहे हैं क्योंकि पहले से ये कोरोना भी जिस प्रकार से चल रहा था तो इन पर ग्रहण लगा हुआ था, लेकिन मोदी जी ने इस पर भी जो वैक्सीन लगा करके पूरे देश में इस पूरे कोरोना से निजात पाई है और पूरे देश के लोग जो हैं स्वस्थ हुए हैं और हम फिर से अपने त्योहारों को मनाने के लिए तैयार हो गए हैं। तो होली का त्यौहार भी अभी हम मना रहे हैं और पूरे सप्ताह भर इसका होली का जश्न और जीत का जश्न दोनों हम इकट्ठे मिल करके मना रहे हैं।
होली के लिए दर्शकों को आप कुछ कहना चाहेंगे?
मैं आपके चैनल के माध्यम से हम सबको, देशवासियों को, क्षेत्रवासियों को, अपने नगरवासियों को बधाई देना चाहते हैं। इस त्यौहार को खुशी से मनाएं, ध्यान से मनाएं, अपने स्वस्थ रखें, अपने शरीर का भी ध्यान रखें और खुशियों का ये त्यौहार सब में बांट करके अपने भेदभावों को, सबको जो ये संदेश होता है उसको मिटा करके फिर से सबको गले लगाएं और खुशियां बांटें। यही आज के दिन का मेरा संदेश है।
धन्यवाद सर। तो ये थे बीजेपी नेता NARENDRA CHAWLA जी। अभी आपने उनको सुना, उन्होंने अपने बारे में, पार्टी के बारे में जो भी सूचना आप लोगों को दी, जो बा-, बारे में बताया कि उनके आगे फ्यूचर प्लान क्या है या वो अब पार्टी को कैसे आगे ले जाएंगे, इसी के लिए हम उनका धन्यवाद करते हैं। आगे देखते रहिए आप लोग NAZAR TODAY। सुषमा त्यागी।